स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल रस्तोगी कोचिंग में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के गणित प्रश्नावली पाँच दशमलव दो के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछले भाग में प्रश्न नंबर एक से लेकर के प्रश्न नंबर छः तक के सभी प्रश्नों को हल करके वीडियो अपलोड कर दिया गया है। यदि उस भाग का वीडियो आप सभी विद्यार्थी नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहाँ से जा कर के वीडियो को देख सकते हैं। इस भाग में प्रश्न नंबर सात से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में जरूर नोट करते भी चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो यहाँ पे प्रश्न नंबर जो सात दिया गया है, देख सकते हैं y बराबर दिया गया है दो और अंडर रूट में क्या है, काट यक्स का स्क्वायर है। अब इसको अवकलन करना है तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे कि डी वाई बटा, लिखेंगे डी वाई बटा डी एक्स हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, और यहाँ लिखेंगे डी अपान डी एक्स, और ये क्या लिखा है वाई, तो वाई वाला मान यहाँ पे रख देंगे दो अंडर रूट हो जाएगा, और क्या बनेगा यहाँ पर काट, और यहाँ का हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा। अब यह दो कहाँ चला जाएगा, ये दो जो है आगे चला आएगा, दो आगे आ जाएगा, डी अपान जो है डी एक्स हो जाएगा, अंडर रूट में क्या है काट है, तो काट यक्स का स्क्वायर उतर जाएगा। अब यहाँ पर एक सूत्र बनेगा, और सूत्र कौन सा लागू करेंगे, तो डी अपान डी एक्स करणी में यक्स, और करणी यक्स का अवकलन क्या होता है, तो करणी में यक्स का अवकलन होता है एक बटा दो करणी में यक्स होता है। यह किसका अवकलन है, अंडर रूट यक्स का जो है अवकलन है एक बटा दो करणी में क्या है यक्स होता है। तो यह सूत्र को पहले आप सभी विद्यार्थी याद रखिए, सूत्र आपको याद रहेगा तो कोई भी अवकलन आपसे फंसने वाला नहीं है। हर एक अवकलन को लगा सकते हैं, लेकिन पहले सूत्र आपको तैयार करना पड़ेगा। अब यहाँ आगे लिखेंगे बराबर हो गया, और यहाँ लिखेंगे यहाँ पे क्या बनेगा दो, तो पहले दो को या, या दो को पहले नोट कर लेंगे। अब यह करणी जो है काट यक्स स्क्वायर जो देख रहे हैं, अब इसी सूत्र में इसको क्या करेंगे भर देंगे। तो अब यहाँ सूत्र कौन सा लागू होगा, एक बटा दो, तो यहाँ पे सूत्र बनेगा एक बटा दो हो जाएगा, एक बटा दो क्योंकि एक बटा दो है, फिर करणी में यक्स है तो करणी में क्या बनेगा, करणी में हो जाएगा काट काट हो गया और यक्स का स्क्वायर हो गया। तो इसी सूत्र में यहाँ पे क्या किया गया है, रखा गया है। यह दो है, दो करनी में काट यक्स स्क्वायर इस सूत्र में इसमें रख दिया गया है। और यहाँ पे देखेंगे दो से दो क्या होगा, दो से दो कट गया। अब यहाँ पर देखेंगे यह करनी के अंदर क्या है, तो करनी के अंदर काट यक्स स्क्वायर है। अब इसका भी अवकलन करना होता है, करनी के अंदर के मान का भी अवकलन होगा, तो काट यक्स स्क्वायर हो जाएगा। पुनः यक्स स्क्वायर का भी अवकलन करना पड़ेगा, तो यहाँ लिखेंगे यक्स स्क्वायर का अवकलन। जितना फलन इसमें दिया रहेगा उतना बार जो है आपको अवकलन करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पर जो है करनी के अंदर काट एक्स स्क्वायर था तो काट एक्स स्क्वायर हो गया और यक्स स्क्वायर का यहाँ पर अवकलन हो गया। अब आगे बढ़ेंगे, बराबर कर लेंगे और यहाँ पर जो है क्या बचा है अब एक बटा अंडर रूट में क्या बचा है, काट बचा है यक्स का स्क्वायर, काट का अवकलन। तो काट का अवकलन जो आपको याद रहना चाहिए, तो काट का अवकलन होता है माइनस होता है कोसेक स्क्वायर यक्स, और यहाँ पे लिखेंगे यक्स के जगह पे क्या है, यक्स स्क्वायर हो जाएगा। यह माइनस कहाँ से आ गया, क्योंकि काट का अवकलन क्या होता है, माइनस कोसेक स्क्वायर हो जाएगा, और यक्स स्क्वायर है तो यक्स स्क्वायर यहाँ नोट कर लेंगे। और यक्स स्क्वायर का अवकलन क्या होगा, तो यक्स स्क्वायर का अवकलन टू यक्स होता है, क्योंकि दो घात आगे और एक घात क्या हो जाता है, कम हो जाता है। यहाँ कौन सूत्र लागू किया गया है, यहाँ सूत्र भी लिख देंगे डी अपान डी यक्स के पावर एन का सूत्र होता है एन यक्स के पावर एन माइनस वन, यही सूत्र इसमें लागू किया गया है। तो यहाँ दो सूत्र लागू हो गया, यहाँ पर करनी का एक सूत्र लागू हुआ, काट का अवकलन हुआ और यक्स स्क्वायर का नियम लागू हुआ। अब यहाँ पर जो देखेंगे दो यक्स है, यह आगे आ जाएगा, माइनस चिन्ह भी आगे आ जाएगा, बराबर हो गया, और यहाँ लिखेंगे माइनस दो यक्स हो गया, कोसेक स्क्वायर यक्स स्क्वायर हो जाएगा, बटा हो जाएगा अंडर रूट, और यहाँ क्या बचा, अंडर रूट में क्या है, काट है, तो काट यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। इतना भी इसका क्या हो जाएगा, आंसर मान लिया जाएगा। लेकिन आप इसको आगे बढ़ाना चाहते हैं तो त्रिकोणमिति का नियम लागू करना पड़ेगा, और त्रिकोणमिति का नियम लागू करके इसको आगे भी बढ़ा सकते हैं। तो अब अगला लाइन जो बनेगा बराबर हो जाएगा, माइनस हो गया दो यक्स हो गया, कोसेक स्क्वायर का सूत्र क्या होता है, तो त्रिकोणमिति में क्लास दस में, क्लास दस के त्रिकोणमिति में आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे कि कोसेक स्क्वायर का सूत्र क्या होता है, साइन स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ क्या हो जाएगा, यक्स स्क्वायर हो जाएगा, पूरे का बटा हो जाएगा, और अंडर रूट काट, तो काट का यहाँ नियम लागू कर देंगे। काट का नियम क्या होता है, कास यक्स का स्क्वायर बटा साइन यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। तो यह लाइन भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। यहाँ पर त्रिकोणमिति का नियम लागू किया जा रहा है। अब माइनस दो में गुणा कर लेंगे तो क्या बनेगा, यहाँ पर बराबर कर लेंगे, माइनस दो यक्स हो गया, पूरे का बटा यहाँ पर क्या दिया है, साइन स्क्वायर यक्स का स्क्वायर है, बटा हो गया। और या अगला लाइन जो बनेगा अंडर रूट में, अंडर रूट अंडर रूट में क्या है, ये कास यक्स का स्क्वायर है, ये साइन यक्स का स्क्वायर है। तो यहाँ पर परमेयकारी गुणक भी कर सकते हैं। साइन से गुणा कर लेंगे तो क्या बनेगा, साइन यक्स का स्क्वायर बटा साइन यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ क्या बन जाएगा, इसमें साइन में जब गुणा करेंगे तो क्या बन जाएगा, साइन यक्स का स्क्वायर कास यक्स का स्क्वायर पूरे का बटा हो जाएगा। Sine x square sine x square का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, साइन स्क्वायर यक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो गुणा किया गया समझ में आ गया होगा, परमेयकारी गुणा किया गया है। साइन है तो साइन से ऊपर नीचे क्या किए हैं, गुणा कर लिए हैं। साइन आगे आ गया, साइन में साइन का गुणा हुआ साइन स्क्वायर हो गया। अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ दो को या दो घात है तो इसका करनी जो है क्या हो जाएगा, हट जाएगा, क्योंकि यह साइन एक्स स्क्वायर पे है, कास एक्स स्क्वायर पे है, तो इसका करनी नहीं हटा सकते हैं, लेकिन इसका करनी क्या हो जाएगा, हट जाएगा। अब करनी हटने के बाद क्या बचेगा, माइनस हो गया, दो यक्स हो गया, बटा हो गया, साइन यक्स का स्क्वायर यक्स का स्क्वायर हो जाएगा, बटा हो जाएगा। और यहाँ पर अंडर रूट में क्या है, तो अंडर रूट में साइन है, तो साइन यक्स का स्क्वायर कास यक्स का स्क्वायर बटा हो जाएगा, और वर्ग से इसका करनी क्या हो जाएगा, हट जाएगा। तो यहाँ वर्ग से इसका करनी जब हटेगा तो क्या बनेगा, साइन यक्स का स्क्वायर। बस यह स्क्वायर जो है हट जाएगा, करनी जो हटाएंगे तो इसका स्क्वायर हटेगा, इसका स्क्वायर नहीं हटेगा। अब यहाँ पे जो नीचे है वह कहाँ चला जाएगा, सबसे ऊपर चला गया, और यह कहाँ जाएगा, बीच में चला जाएगा। अब यहाँ क्या बचेगा, बराबर हो गया, माइनस दो यक्स हो गया, पूरे का बटा हो गया, और इसके ऊपर कौन गया, तो यहाँ पर साइन ऊपर चला गया, साइन यक्स स्क्वायर हो गया, पूरे का बटा ये बीच में चला जाएगा, तो बीच में जाएगा तो क्या बनेगा यहाँ पर, sine square x square under root में, अब अंडर रूट में क्या है, साइन यक्स का स्क्वायर कास यक्स का स्क्वायर। अब यहाँ कटने वाला जो रहेगा कट जाएगा, साइन से यह एक साइन यह कट गया है, नीचे अभी एक साइन बचा हुआ है। साइन इस यक्स का स्क्वायर था और यहाँ साइन स्क्वायर यक्स स्क्वायर है, तो एक साइन से एक साइन कट गया, नीचे एक साइन बचा है। अब यहाँ पे इसको नोट कर लेंगे।
तो अब ऊपर क्या बचा है, तो ऊपर बचा है माइनस दो यक्स बचा है, बटा हो गया, और नीचे एक साइन बचा है, साइन यक्स का स्क्वायर बचा है, और अंडर रूट में क्या बचा है, तो अंडर रूट में जो बचा था यहाँ पे नोट कर लेंगे, साइन था, यक्स का स्क्वायर था, कास था, यक्स का स्क्वायर था। यदि यहाँ पर दो रहता, अगर यहाँ दो रहता तो यह सूत्र बन जाता कि two sine A into cos A, लेकिन यहाँ दो है नहीं। अब दो है नहीं तो यहाँ दो बनाएंगे, दो से गुणा करेंगे और दो से क्या करेंगे, भाग कर लेंगे। तो माइनस दो यक्स पूरे का बटा, और यहाँ क्या बनेगा, साइन यक्स का स्क्वायर नोट हो जाएगा, अंडर रूट में दो से यहाँ गुणा कर लेते हैं, दो साइन यक्स का स्क्वायर इंटू कास यक्स का स्क्वायर बटा, और यहाँ दो से गुणा कर लेंगे तो यह मान और यह मान आपस में क्या है, दोनों मान आपस में बराबर हैं। अब ये दो से दो कट जाए तो यह मान यह मान आपस में क्या है, बराबर। यहाँ कौन सा काम हुआ है, तो दो से गुणा हुआ है और दो से क्या हुआ है, भाग हुआ है। अब यहाँ पे देख सकते हैं, अब यहाँ सूत्र बना कि two sine A, two sine A into cos A, यह सूत्र आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे या पढ़ चुके होंगे। दो sine A into cos A किसका सूत्र होता है, तो साइन टू ए का सूत्र होता है। किसका सूत्र है, साइन टू ए का सूत्र है। यह त्रिकोणमिति में क्लास दस में भी पढ़े होंगे कि साइन टू ए का सूत्र क्या होता है, two sine A into cos A sine two A. तो यही सूत्र यहाँ two sine A into cos A, तो ए के जगह पे क्या है, यक्स स्क्वायर दिया गया है। अब यहाँ बराबर कर लेंगे, माइनस हो गया, दो यक्स हो गया, बटा हो गया, साइन हो गया, यक्स स्क्वायर हो गया, अंडर रूट हो गया, और यहाँ पे यह पूरा यह फार्मूला बन गया त्रिकोणमिति का फार्मूला। और यह फार्मूला क्या बनेगा, साइन हो गया दो और ए, तो ए के जगह पे क्या है, यक्स स्क्वायर है, तो यक्स स्क्वायर हो जाएगा, बटा में क्या है, बटा में दो है, और ये दो कहाँ चला जाएगा, ऊपर भेज देंगे, ये करनी में दो ऊपर चला जाएगा, तो क्या बन जाएगा अब ऊपर जाने पर, बराबर माइनस दो यक्स, ये ऊपर चला गया, करनी में दो हो जाएगा, पूरे का बटा हो गया, साइन हो गया, यक्स का स्क्वायर हो गया, अंडर रूट हो जाएगा, साइन हो जाएगा, दो यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं यह प्रश्न आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा यह प्रश्न क्या है, बड़ा है, लेकिन यह प्रश्न बहुत ही सरल है। बस इसको दो बार लगाने लगाइए, आपको अच्छे से क्या हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। इसमें कुछ त्रिकोणमिति का भी सूत्र का प्रयोग किया गया है। तो यह प्रश्न का जो है आंसर आ चुका है। तो यह प्रश्न आप लोगों को कैसा लगा, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।